ओम शांति। शुक्रिया बाबा का। हर दिन हम बच्चों को प्यार से शिक्षा देते हैं, हीरे मोती रत्नों की सौगात देते हैं, आत्मा में शक्ति भरते हैं और जैसे खुद स्वीट हैं, एवर प्योर स्वीट हैं। तो बाबा जब कहते हैं ना स्वीट, तो वो जितनी जितनी आत्मा में पवित्रता है उतनी उतनी आत्मा में परमात्मा के प्रति आकर्षण है। तो पवित्रता परमात्मा को खींचती है और बाबा की पवित्रता फिर हम आत्मा की पवित्रता और बाबा की पवित्रता के मिलन को कहा जाता है स्नेह के सागर में समा जाना, प्यार के सागर में समा जाना, सुख के सागर में समा जाना, आनंद के सागर में आनंद की लहरों में लहराना। श्री लक्ष्मी नारायण कितने स्वीट हैं, ये पवित्र हैं, एवर प्योर, पावन, तन मन संबंध संपर्क सब प्योर है। अच्छा, 28 की मुरली सुनते हैं। मीठे बच्चे, जितना समय मिले एकांत में जाकर याद की यात्रा करो। एकांत, एक के अंत में जाकर याद की यात्रा करो। जब तुम मंजिल पर पहुंच जाएंगे तब ये यात्रा पूरी हो जाएगी। तो तीन प्रकार की एकांत है। एक है का आवाज की दुनिया से दूर, शांत एकांत। वो प्रकृति में भी एकांत स्थान के कॉर्नर मिलते हैं। परंतु दूसरी बात एकांत है, एक पिता परमात्मा की याद में एकदम बेअंत बेअंत का भी अंत पा लेना।
और उसका आधार है तीसरे प्रकार की एकांत कि एक के साथ ही सर्व संबंध जोड़ करके सर्व संबंधों के सुख की, किसी संबंध में सुख है, किसी में शांति है, किसी में प्रेम है, किस संबंध में शक्ति है, किस संबंध में वरदान है, किस संबंध में खुशी है, यानी सर्व शक्तियों का अंत पा लेना, अनंत में पहुंच जाना, वह अंत अनंत, यानी जैसे कहते हैं इसकी तो कोई हद नहीं है, या फिर कहते हैं इसकी तो हद है, यानी जब एक्सट्रीम में पहुंच जाना। तो संपूर्णता, दूसरे शब्दों में कहेंगे संपूर्णता, सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी और संपूर्ण सर्व संबंधों का सुख। और शरीर के भान से भी न्यारे, वातावरण के आवाज़ से भी परे, मन के आवाज़ से संकल्प से का भी अंत, तो एकांत है। आकर्षण से परे, अपने संकल्पों की आवाज़ से परे, तो अनेक प्रकार के अनुभव हैं एकांत के। एक के रस में खो जाना ये भी एकांत है। मीठे बच्चे, जितना समय मिले एकांत में जाकर याद की यात्रा करो। जब तुम मंजिल पर पहुंच जाएंगे तब ये यात्रा पूरी हो जाएगी। संपूर्णता की मंजिल, <clears throat> परफेक्शन। प्रश्न है, संगम पर बाप अपने बच्चों में ऐसा कौन सा गुण भर देते हैं जो आधा कल्प चल आधा कल्प तक चलता रहता है, हमारा संस्कार बन जाता है, चलता रहता है हमारे साथ। कैसे? हमारा संस्कार बन जाता है ना। उत्तर है, बाप कहते हैं जैसे मैं अति स्वीट हूं, ऐसे बच्चों को भी स्वीट बना देता हूं। देवताएं बहुत स्वीट हैं, तुम बच्चे अभी स्वीट बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। जो बहुतों का कल्याण करते हैं, जिनमें कोई शैतानी ख्यालात नहीं, वही स्वीट है।
उन्हों को ही ऊंच पद प्राप्त होता है, उनकी ही फिर पूजा होती है। ओम शांति। बाप बैठ समझाते हैं, इस शरीर का मालिक है आत्मा। ये पहले समझना चाहिए, क्योंकि अब बच्चों को ज्ञान मिला है। इस हिसाब से ये प्रकृति और पुरुष के खेल में, प्रकृति और पुरुष के खेल में प्रकृति और प्रकृति शरीर और आत्मा पुरुष, तो मालिक हो गई ना शरीर की। मेरे को ये बाबा जब ऐसी बातें सुनाते हैं ना, आनंद वाली बातें, तो इतनी उछल आती है जो नैनों से थैंक यू बाबा, नैन कहते हैं, आंखें कहती है थैंक यू बाबा, मैं आपको प्यार के मोतियों का हार पहना दूं, आप हमको स्वीट स्वीट कहते हो, हाँ, इतने बलि बलिहार जाते हो, हम आपको अपने प्यार का हार पहना देते हैं, आनंद के मोतियों का। अच्छा, बाप बैठ समझाते हैं शरीर का मालिक आत्मा है। ये पहले समझना चाहिए, क्योंकि अभी बच्चों को ज्ञान मिला है। पहले पहले तो समझना हम आत्मा है, शरीर से आत्मा काम लेती है, पार्ट बजाती है। ऐसे ऐसे ख्यालात और कोई मनुष्य को नहीं आते, क्योंकि देह अभिमान है। देह अभिमान में अपने कोई देह समझते हैं ना। यहाँ इस ख्याल में बिठाया जाता है कि मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है। पहला सबक, मैं आत्मा परम पिता परमात्मा की संतान हूँ। ये याद घड़ी घड़ी भूल जाती है। ये पहले पूरी याद करनी चाहिए। यात्रा पर जाते हैं तो कहते चलते रहो, तुमको भी याद की यात्रा पर चलते रहना है। यात्रा पर भी कहते हैं बढ़ते रहो, चलते रहो, आगे जाते रहो। यात्री एक दो के पीछे ऐसे आवाज लगाते हैं। तुमको भी याद की यात्रा पर चलते रहना है, यानी याद करना है। याद नहीं करते गोया यात्रा पर नहीं चलते, देह अभिमान आ जाता है और देह अभिमान से फिर कुछ न कुछ विक्रम बन जाता है। ऐसे भी नहीं कि मनुष्य सदैव विक्रम करते हैं, हर समय तो पाप कर्म नहीं करते ना, और जिस समय कर्म विक्रम करते हैं तो कमाई तो बंद हो जाती है ना। इसीलिए जितना हो सके याद की यात्रा में ढीला नहीं पड़ना चाहिए। एकांत में बैठ अपने साथ विचार सागर मंथन कर पॉइंट्स निकालनी चाहिए, अपने आप चिंतन करके। कितना समय बाबा की याद में रहते हैं। मीठी चीज़ याद रहती है ना, यानी प्यारी चीज़ याद रहती है ना। जब छोटे बच्चे को हम प्यार करते हैं ना, कहते हैं और she is very lovely, very sweet, क्योंकि वो शुद्धि और उसकी पवित्रता छोटे बेबीज की ज़्यादा खींचती है। ऐसे परमात्मा भी कहते हैं पवित्रता मुझे स्वीट लगती है। बच्चों को समझाया है, इस समय सभी मनुष्य मात्र एक दो को नुकसान ही पहुंचाते हैं। सिर्फ टीचर की बाबा महिमा करते हैं, उनमें कोई कोई टीचर खराब होते हैं, नहीं तो टीचर माना टीच करने वाला, मैनर्स सिखलाने वाला। जो रिलीजियस माइंडेड अच्छे स्वभाव के होते हैं उनकी चलन चलन भी अच्छी होती है। तो अच्छा टीचर माना अच्छा करेक्टर। बाप अगर शराब पीते हैं तो बच्चे को भी वो संग लग जाता है ना, इसको कहा जाता है खराब संग, क्योंकि रावण का राज है ना। राम राज था ज़रूर, परंतु वो कैसा था और कैसे स्थापन हुआ? गाते तो हैं राम राजा राम प्रजा राम शाहूकार है, धर्म का उपकार है। वो वो कैसा था और कब स्थापन हुआ? रामराज स्थापन कब हुआ, किसने स्थापन किया? ये वंडरफुल मीठी मीठी बातें तुम बच्चे ही जानते हो। स्वीट, स्वीटर, स्वीटेस्ट। बाप की याद में रह करके भी पवित्र, सतो प्रधान, सतो सतो प्रधान, संपूर्ण पवित्र। स्वीट स्वेटर स्वीटेस्ट कहा जाता है ना, तो बाप की याद में रहकर तुम पवित्र बन और पवित्र बनाते हो। स्वच्छ, शुद्ध, पवित्र, पावन, उनको कहेंगे स्वीटेस्ट। सृष्टि में, साकार लोक में मनुष्य, जानवर, खेती बाड़ी आदि सब होता है ना, कर्मों का हिसाब किताब भी। और मनुष्य के लिए सब कुछ चाहिए ना। शास्त्रों में प्रलय का वृत्तांत भी रॉन्ग है। प्रलय होती नहीं, यानी सब कुछ खत्म हो जावे ऐसा होता नहीं, मलिया मेट हो जावे, एनाइलेशन हो जावे, ऐसा नहीं होता। सृष्टि का चक्कर फिरता ही रहता है। बच्चों को आदि से अंत तक ख्याल में रखना है, सारा ज्ञान बुद्धि में ध्यान रखना है। मनुष्यों को तो अनेक प्रकार के चित्र याद आते हैं, मेले मेला खड़े आदि याद आते हैं, वो सभी हद के, एंड तुम्हारी है बेहद की याद, बेहद की खुशी, बेहद का धन, बेहद की याद, बेहद की खुशी, बेहद का धन जो बाबा से मिलता है। क्योंकि बाप भी तो बेहद का है ना। हद के बाप से तो हद का मिलता है, बेहद के बाप से बेहद का सुख मिलता है।
यहाँ पर मनुष्य समझते हैं ना, सुख होता है धन से, धन तो वहाँ अपार है, सब कुछ है सतो प्रधान वहाँ। तुम्हारी बुद्धि में है हम सतो प्रधान थे, हमें फिर बनना है, हम ही थे, हमको ही बनना है। ये भी तुम जानते हो। तुम्हारे में भी नंबरवार हैं, स्वीट, स्वीटर, स्वीटेस्ट। बाबा से भी, बाबा से भी स्वीट होने वाले हैं। बाबा कहते हैं, बाप तो अपने से भी बच्चों को ऊंचा बनाते हैं कि वही ऊंच पद पाएंगे ना। स्वीटेस्ट वो हैं जो बहुतों का कल्याण करते हैं। बाप भी स्वीटेस्ट है ना, तब तो सबको याद करते हैं। तो कल्याणकारी और पवित्र, ये दोनों क्वालिटी, पवित्रता और कल्याणकारी संस्कार सबको प्यारा लगेगा। सेवा सबको सुख देती है, वो प्यारे लगेंगे। तो ये तो कोई चीनी या शहद की स्वीटेस्ट नहीं है, बाप स्वीटेस्ट है। तो मनुष्य की चलन से समझा जाता है ना, स्वीटेस्ट वो हैं जो बहुतों का कल्याण करते हैं। बाप भी स्वीटेस्ट है ना, तब तो उनको याद करते हैं। कोई चीनी, गुड़ या शहद को तो स्वीटेस्ट नहीं कहते ना, उसको स्वीटेस्ट नहीं कहा जाता है। ये तो मनुष्य की चलन पर कहा जाता है। ये बाबा जो स्वीट बोलते हैं वो पवित्रता के लिए बोलते हैं। कहते हैं ना ये चाइल्ड स्वीट है, मीठा बच्चा है। वो इनोसेंस चाइल्ड की purity खींचती है। सतयुग में कोई भी शैतानी बात नहीं होती, इतना ऊंच पद पाते हैं। तो ज़रूर यहाँ पुरुषार्थ किया ना संगम युग पर। अभी तुम नई दुनिया को जानते हो, तुम्हारे लिए तो जैसे कल नई दुनिया सुख, कल ही नई दुनिया सुखधाम होगा, नई दुनिया होगी। मनुष्यों को पता नहीं है कि शांति कब थी। कहते हैं विश्व में शांति हो। तुम बच्चे जानते हो विश्व में शांति थी, अभी फिर स्थापन कर रहे हो। अब ये सभी को कैसे समझाएं? ऐसी ऐसी पॉइंट्स निकालनी चाहिए जिसकी बहुत चाहना है मनुष्यों को, सुख शांति की चाहना है ना। विश्व में शांति हो उसके लिए रड़ियां मारते हैं, क्यों कि अशांति बहुत है, उसी के लिए चिल्लाते रहते हैं। ये लक्ष्मी नारायण का चित्र सामने देना है, दिखाना है कि इनका जब राज था तो विश्व में शांति थी। उनको ही हेवन डेटी वर्ल्ड कहते हैं। वहाँ विश्व में शांति थी। आज से पाँच हजार वर्ष पहले की बातें और कोई नहीं जानते। यह है मुख्य बात। सब आत्माएं मिलकर कहती हैं विश्व में शांति कैसे हो। सभी आत्माएं पुकारती हैं तो और तुम यहाँ विश्व शांति स्थापन करने का पुरुषार्थ कर रहे हो, वो आश पूरी कर रहे हो। जो विश्व में शांति चाहते हैं उन्हें तुम सुनाओ कि भारत में ही शांति थी, जब भारत स्वर्ग था तो शांति थी, अब नरक है। नरक कलयुग में अशांति है। क्यों कि अनेक धर्म हैं और माया का राज्य है। भक्ति का भी पॉम्प है, दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जाती है। मनुष्य जैसे कि मेले मेलाखड़े आदि पर जाते हैं, वो समझते हैं ज़रूर इतने सब लोग मेले पर जाते हैं, ज़रूर कुछ सच होगा, अब पवित्र बन जाएंगे। अभी तुम समझते हो उनसे कोई पावन नहीं बन सकते। पावन बनने का रास्ता मनुष्य नहीं बता सकते। पतित पावन एक ही बाप है, दुनिया एक ही है, यही दुनिया सिर्फ नई और पुरानी कहा जाता है। नई दुनिया स्वर्ग, पुरानी दुनिया नरक।
नई दुनिया में नया भारत, नई दिल्ली कहते हैं। नई होनी है जिसमें नया राज्य होगा। यहाँ पुरानी दुनिया में पुराना राज्य है। पुरानी और नई दुनिया किसको कहा जाता है ये भी तुम जानते हो। कब थी? भक्ति का कितना बड़ा विस्तार है, इसको कहा जाता है अज्ञान। ज्ञान का सागर एक बाप है। बाप तुमको ऐसे नहीं कहते कि राम राम करो व कुछ करो जपो, नहीं। बच्चों को समझाया जाता है, ज्ञान बाबा देता है वर्ल्ड की हिस्ट्री कैसे रिपीट होती है। ये एजुकेशन बाबा देखा, आध्यात्मिक एजुकेशन, spiritual एजुकेशन तुम पढ़ रहे हो, इसका नाम है रूहानी एजुकेशन, spiritual knowledge. इसका अर्थ भी कोई नहीं जानते। ज्ञान सागर तो एक ही बाप को कहा जाता है, वो spiritual नॉलेजफुल फादर है। बाप रूहों से बात करते हैं, तुम बच्चे समझते हो हमें रूहानी बाप पढ़ाते हैं। ये spiritual knowledge है। रूहानी knowledge को ही spiritual knowledge कहा जाता है। तुम बच्चे जानते हो, क्या जानते हैं? आत्मा जानती है। तुम बच्चे जानते हो परम पिता परमात्मा बिंदी है, वो हमको पढ़ाते हैं और हम आत्माएं उनसे पढ़ रही हैं। ये भूलना नहीं चाहिए। हम आत्मा को जो knowledge मिलती है वो फिर हम दूसरी आत्माओं को देते हैं। ये बात याद कब रहेगी? मैं आत्मा जो knowledge ले रही हूँ, परमात्मा का ज्ञान दूसरी आत्माओं को देना है। ये याद तब ठहरेगी जब अपने को आत्मा समझ बाप की याद में रहेंगे।
याद में बच्चे बहुत कच्चे हैं, कमजोर हैं, झट देह अभिमान आ जाता है। तो देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करनी है। हम आत्मा मानो दुकान पर कुछ बिजनेस कर रहे हैं, सौदा कर रहे हैं, तो हम आत्मा इनको सौदा देते हैं, सामान देते हैं। हम आत्मा व्यापार करते हैं। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करने में ही फायदा है। आत्मा को ज्ञान है हम यात्रा पर हैं, कर्म तो करना ही है, बच्चों आदि को भी संभालना है, धंधा दौरी भी करना है। धंधे आदि में याद रहे हम आत्मा हैं, ये बड़ा मुश्किल है। बाप कहते हैं कोई भी उल्टा काम कभी नहीं करना। सबसे बड़ा पाप है विकार का, वही बड़ा तंग करने वाला है। अभी तुम बच्चे पावन बनने की प्रतिज्ञा करते हो, उसका ही यादगार ये राखी बंधन है। आगे तो पाई पैसे की राखी मिलती थी, ब्राह्मण लोग जाके राखी बांधते थे, वो मौली का धागा बांधते थे, कच्चे सूत का, लाल लाल रंग बचपन से सबको घरों में आके बांधते थे। आजकल तो राखी भी कितनी फैशनेबल बनाते हैं। वास्तव में ये राखी अभी की बात है। तुम बाप से प्रतिज्ञा करते हो कि हम कभी विकार में नहीं जाएंगे। तो ये प्रतिज्ञा अपनी रक्षा करने की है, विकार से रक्षा। तो जो अपनी रक्षा करते हैं वो यज्ञ रक्षक बन जाते हैं, वो परिवार रक्षक बन जाते हैं, वो विश्व रक्षक बन जाते हैं। ये वरदान मिल जाता है बाबा से। बाबा की छत्र छाया के नीचे स्वयं भी रहते हैं, दूसरों को भी ले आते हैं। तो बाबा कहते हैं ये तो प्रतिज्ञा तुम अभी करते हो, हम कभी विकार में नहीं जाएंगे, आपसे विश्व का मालिक बनने का वर्षा लेंगे।
बाप कहेंगे तिरसठ जन्म तो विषय वैतरणी नदी में गोते खाते आए हो, डूबते आए हो, गोते खाते आए हो, अब तुमको क्षीर सागर में ले चलते हैं। विषय सागर से निकाल क्षीर सागर में ले जाते हैं। ये सागर कोई है नहीं, ऐसे नहीं कि पानी का सागर है कोई या दूध का सागर है, नहीं, ये तो भेंट किया जाता है, सिंबॉलिक कॉन्ट्रास्ट है दुख और सुख का, अपवित्र और पवित्रता का, विकारी और निर्विकारी दुनिया का, ये कॉन्ट्रास्ट है। बेहद सागर माना बेहद। वैसे सागर कोई है नहीं, भेंट में कहा जाता है विषय सागर से क्षीर सागर। पवित्रता के सागर में तुमको शिवालय में ले जाते हैं, वैश्यालय से शिवालय में ले जाते हैं, वहाँ अथाह सुख है। अभी ये अंतिम जन्म है, तो बाबा क्या कहते हैं, ये अंतिम जन्म है, हे आत्माएं पवित्र बनो, हे आत्मा पवित्र बनो। क्या बाप का कहना नहीं मानेंगे? ईश्वर तुम्हारा बाप कहते हैं मीठे बच्चे विकार में नहीं जाओ, जन्म जन्मांतर के पाप सिर पर हैं, वह मुझे याद करने से ही भस्म होंगे। कल पहले भी तुमको शिक्षा दी थी, ये शिक्षक की जो शिक्षा है ना, यही हमारी रक्षा है, यही रक्षा बंधन है। कल पहले भी तुमको शिक्षा दी थी, बाप तब गारंटी करते हैं रक्षा की, बाप गारंटी तब करते हैं जब तुम गारंटी करते हो कि बाबा हम आपको याद करते रहेंगे। यह है प्रॉमिस अपने आप से और बाप से। इतना याद करते रहो जो शरीर का भान न रहे, भान ही ना रहे। भान नहीं होगा तो अभिमान भी नहीं होगा, अभिमान नहीं होगा तो मान अपमान की फीलिंग नहीं आएगी, अहंकार से किसी दूसरे का अपमान नहीं करेंगे। इसलिए भान ही ना रहे।
सन्यासियों में भी कोई कोई तीखे बहुत पक्के ब्रह्म ज्ञानी होते हैं, वो भी ऐसे बैठे बैठे शरीर छोड़ते हैं, जैसे अपने संकल्प से शरीर छोड़ते हैं। यहाँ तो तुमको बाप बैठ समझाते हैं, पावन बनकर बन करके जाना है, घर जाना है पावन बन के। वो तो अपनी मत पर चलते हैं, ऐसे नहीं कि वो शरीर छोड़कर कोई मुक्ति जीवन मुक्ति में जाते हैं, नहीं, आते फिर भी यहाँ ही हैं, परंतु उनके फॉलोअर्स समझते हैं वो निर्माण निर्वाण धाम गया, वापस निर्वाण गया, मोक्ष को पाया। बाप समझाते हैं एक भी वापस नहीं जा सकता, कायदा ही नहीं है। झाड़ वृद्धि को जरूर पाना है। नेक्स्ट पॉइंट, अभी तुम संगम युग पर बैठे हो और सब मनुष्य कहाँ हैं? कलयुग में। तुम दैवी संप्रदाय बन रहे हो। संगम युग पर ईश्वरीय संप्रदाय से दैवी संप्रदाय बन रहे हैं। जो तुम्हारे धर्म के होंगे वो आते जाएंगे। देवी देवताओं का भी वहाँ सिजरा है ना। यहाँ बदली होकर तो यहाँ मनुष्य आत्माएं, देवता धर्म वाली आत्माएं बदली होकर और धर्मों में कन्वर्ट हो गए हैं, वो फिर निकल आएंगे, देवता धर्म में फिर वापस आ जाएंगे। नहीं तो वो जगह कौन भरेंगे? यानी फिर वो देवता धर्म में जो उनका पार्ट सतयुग में है, त्रेता में है, वो प्ले करना है उनको, नहीं तो उनकी जगह कौन भरेंगे, कौन प्ले करेगा उनका पार्ट फिर जो पहले सतयुग त्रेता में थे। जरूर वो अपनी जगह भरने फिर आ जाएंगे। चले गए पार कहाँ कर्म के हिसाब किताब से या कुछ अच्छी चीज देख के अट्रैक्शन से, पर वापस आएंगे जरूर। ये बहुत महीन बातें हैं।
बहुत अच्छे अच्छे भी आएंगे बाबा के बच्चे जो दूसरे धर्म में कन्वर्ट हो गए हैं, वो फिर वापस आ जाएंगे, तो अपनी जगह पर आ जाएंगे देवता धर्म के सेक्शन में। तुम्हारे पास मुसलमान आदि भी तो आते हैं ना, बड़ी खबरदारी रखनी पड़ती है, झट जांच करेंगे यहाँ दूसरे धर्म वाले कैसे आते हैं। ये भी है ना कि कोई दूसरे धर्म वाले कोई सीआईडी करने तो नहीं आते, इसलिए गवर्नमेंट भी खबरदार रहती है। यहाँ दूसरे धर्म वाले कैसे आते हैं, जांच करेंगे। इमरजेंसी में तो बहुतों को पकड़ते हैं, फिर पैसे मिलने से छोड़ भी देते हैं। यानी कोई ऐसे भी प्रिटेंड करते हैं ए, किसी दूसरी पार्टी में जाके अथवा धर्म में जाके, तो इसलिए बाबा कहते हैं गवर्नमेंट चेक करती है। जो कल पहले हुआ है तुम अभी देख रहे हो, कल पहले भी ऐसे हुआ था ड्रामा में, वो तुम देख रहे हो, और हमको क्या करना है? तुम अभी मनुष्य से देवता यानी उत्तम पुरुष बनते हो। हमको अपना पार्ट अभी जो है उत्तम पुरुष बनने का है, पुरुषोत्तम मनुष्य से देवता बनने का है। ये सर्वोत्तम ब्राह्मणों का कुल है, ये कुल है, संप्रदाय है, कम्युनिटी है। आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना हो रही है। इस समय ये संगम युग पर, पुरुषोत्तम संगम युग पर बाप और बच्चे रूहानी सेवा पर हैं। रूहानी सेवा क्या है? क्या डेफिनेशन बाबा ने बताई होगी रूहानी सेवा की? बहुत सुंदर है। यानी आत्मा जो गरीब बन गई है, शांति, प्रेम, पवित्रता, आनंद, शक्ति, निर्धन बन गई है। वो जो धन था उनके पास नहीं रहा। सतो प्रधान आत्माएं हैं। तो बाबा कहते हैं कोई गरीब को धनवान बनाना ये रूहानी सेवा है।
तो शाहूकार भी गरीब है। ये पवित्रता का धन, शांति का धन, सुख आनंद का धन उनके पास नहीं है। बाप कल्याण करते हैं तो बच्चों को भी मदद करनी चाहिए कल्याण करने की। बहुतों को रास्ता बताते हैं, फिर जो सेवा करते हैं, रूहानी सेवा करते हैं, बहुतों को रास्ता बताते हैं, बाबा के मददगार बनते हैं, वो बहुत ऊंचे चढ़ सकते हैं। तो तुम बच्चों को पुरुषार्थ करना है ऊंच चढ़ने का, सेवा करने का, रूहानी सेवा करने का, ऊंच चढ़ने का। तुम बच्चों को पुरुषार्थ करना है, लेकिन चिंता नहीं, चिंता नहीं करनी है, क्योंकि तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बाप के ऊपर है। बाबा को कंसर्न है बच्चों को अपलिफ्ट करने का। पुरुषार्थ जोर से कराया जाता है, फिर जो फल निकलता है तो समझा जाता है कल पहले मिसल। बाबा पुरुषार्थ कराते रहते हैं, फिर हम तकदीर की लकीर खींचने की कलम हमको देते हैं, फिर हम सीधी लकीर खींचे, फिर फल के बाद कहेंगे तकदीर कल पहले माफिक। बाप बच्चों को कहते हैं बच्चे फिक्र मत करो, सेवा में मेहनत करो, नहीं बनते तो क्या करेंगे, इस कुल का नहीं होगा तो तुम भल कितना भी माथा मारो, मैंने मेहनत करो उन पर, कोई तो तुम्हारा माथा खपाएंगे कम, कोई जास्ती तुमसे बहुत मेहनत लेंगे, कोई कम मेहनत लेंगे। बाबा ने कहा फिर समय की भी बात है। बाबा ने कहा जब दुख बहुत आता जाएगा तो फिर आएंगे, दुख में सिमरण सब करें, फिर आएंगे। और जो तुमने, बाबा ने कहा तुमने पुरुषार्थ किया, मेहनत की, तुम्हारा व्यर्थ कुछ नहीं जाएगा, चाहे तन है, चाहे मन है, चाहे धन है, चाहे सेवा है, चाहे समय है, चाहे स्किल्स है, जो सेवा में लगाया है वो व्यर्थ नहीं जाएगा।
तुम्हारा काम है राइट बताना। शिव बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। ऐसे बहुत कहते हैं, भगवान है ज़रूर। महाभारत लड़ाई के समय भगवान था, सिर्फ कौन सा भगवान था इसमें मूंझ गए हैं। वो भगवान कौन उसकी पहचान नहीं है। कृष्ण तो हो नहीं सके, और श्री कृष्ण उसी फीचर्स से तो फिर सतयुग में ही होगा ना। हर जन्म में फीचर्स बदलते जाते हैं। सृष्टि अब बदल रही है, पुराने को नया अब भगवान कैसे बनाते हैं ये भी कोई नहीं जानते। तुम्हारा आखिर नाम निकलेगा, स्थापना हो रही है, फिर ये राज्य करेंगे, फिर देवताओं का राज होगा, विनाश भी होगा। एक तरफ नई दुनिया, दूसरी तरफ पुरानी दुनिया। ये चित्र बड़ा अच्छा है। वो जो बाबा के बाजू में ही राइट हैंड साइड पर त्रिमूर्ति का जो चित्र है हिस्ट्री हॉल में, उसमें शंकर के बाजू में साइड में नरक का चित्र है और ब्रह्मा के राइट साइड में स्वर्ग का चित्र है। तो बाबा ने कहा ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की दुनिया की स्थापना जरूर होनी है और शंकर द्वारा तपस्या द्वारा नरक की दुनिया का विनाश जरूर होना है। पवित्रता और ज्ञान द्वारा स्वर्ग की स्थापना होनी है, त्याग तपस्या और योग द्वारा नरक की दुनिया का विनाश होना है। ये चित्र बड़ा राइट है, परंतु मनुष्य कुछ समझते नहीं है। मुख्य चित्र है त्रिमूर्ति का। त्रिमूर्ति के चित्र में ये दोनों चित्र हैं, नरक और स्वर्ग का गोला। ऊंचते ऊंचे शिव बाबा, शिव बाबा, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर का चित्र। तुम जानते हो शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा हमको याद की यात्रा सिखला रहे हैं। बाबा को याद करो। योग अक्षर डिफिकल्ट लगता है, याद अक्षर बहुत सहज है।
बाबा अक्षर बहुत लवली है। बाबा, बा मीन्स बाप, बाबा माँ, गुजराती में ए बा, तो बाबा मम्मा बाबा हो गए ना। ये बहुत लवली अक्षर है। तुमको खुद ही लज्जा आएगी, शर्म आएगी, हम आत्माएं बाप को याद नहीं कर सकती हैं जिससे विश्व की बादशाही मिलती है। आप पे ही लज्जा आएगी। बाप भी कहेंगे तुम बेसमझ हो, क्या बेसमझ हो, बाप को याद नहीं कर सकते हो तो वर्षा कैसे पाएंगे, विक्रम कैसे विनाश होंगे। फिर से याद कराते, तुम आत्मा हो, मैं तुम्हारा परम पिता परमात्मा अविनाशी हूं। तुम चाहते हो हम पावन सुख धाम में जाएं, चाहते हो ना, तो श्रीमत पर चलो, मुझ बाप को याद करो तो विक्रम विनाश होंगे। याद नहीं करेंगे तो विक्रम कैसे विनाश होंगे। अच्छा, कितने प्यार से बाबा ने समझाया। हम्म, तभी लवली बाबा है ना, स्वीटेस्ट बाबा। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लद्दे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी स्वीटेस्ट बाप को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, हर प्रकार से पुरुषार्थ करना है, फिक्र यानी चिंता नहीं करनी, क्योंकि हमारा रिस्पॉन्सिबल स्वयं बाप है। हमारा कुछ भी व्यर्थ नहीं जा सकता। हाँ, सिर्फ ऑनेस्टी से सेवा करें, सच्चाई से सेवा करें, निस्वार्थ भाव से सेवा करें। ये फिर कर्मों का खाता और भी डिटेल है। तो भाव बाबा का है, कुछ भी व्यर्थ नहीं जा सकता।
सेकंड पॉइंट, बाप समान बहुत बहुत स्वीट बनना है, अनेकों का कल्याण करना है। इस अंतिम जन्म में पवित्र जरूर बनना है। धंधा आदि करते अभ्यास करना है, मैं आत्मा हूँ। वरदान, हर कदम में पद्मों की कमाई जमा करने वाले सर्व खजानों से संपन्न व तृप्त आत्मा भव। एक्सप्लेनेशन, जो बच्चे जो बच्चे बाप की याद में रहकर हर कदम उठाते हैं, वो कदम कदम में पद्मों की कमाई जमा करते हैं। इस संगम युग पर पद्मों के कमाई की खान मिलती है, जितनी खोदते जाओ करते जाओ मिलती जाएगी। इस संगम पर पद्मों के कमाई की खान मिलती है, माइन मिलती है, क्योंकि संगम युग है जमा करने का युग। अभी जितना जमा करना चाहो उतना कर सकते हो। एक कदम अर्थात एक सेकंड, ये कदम शरीर का नहीं है, ये कदम मन की चाल का, बुद्धि की स्पीड का और लक्ष्य का है। एक कदम अर्थात हर सेकंड भी बिना जमा के न जाए, जमा करते ही रहना है, अर्थात व्यर्थ न जाए। सदा भंडारा भरपूर हो, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु। ना ब्राह्मणों के संसार में, ब्राह्मणों के जीवन में ऐसे संस्कार हों, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु। जब अभी ऐसी तृप्त आत्मा व संपन्न आत्मा बनेंगे, तब भविष्य में अखुट खजानों के मालिक बनेंगे।
सदा संतुष्ट तृप्त आत्मा। जब ऐसी तृप्त व संपन्न आत्मा बनेंगे तब भविष्य में अखुट खजानों के मालिक होंगे। स्लोगन, कोई भी बात में अपसेट होने के बजाय नॉलेजफुल की सीट पर सेट रहो। नॉलेजफुल की सीट पर सेट रहो। ओम शांति, ओम शांति।